दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Facebook के 5 secret features के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके use करके दोस्तों फ्री में internet का मजा ले सकते हो अपनी battery life को increase कर सकते हो उसके साथ साथ अपना जो internet होता है ना उसे दोस्तों 40% तक बचा सकते हो उसके साथ साथ दोस्तों और भी काफी सारी चीज़े कर सकते हो आप दोस्तों Facebook डेली चलाते हो लेकिन सिप scroll down करते रहते हो Facebook के जो features होते हैं उसके बारे में जानने की कोशिश नहीं करी होगी लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको Facebook के 5 important features के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके बारे में आपको जाना बेहत जरूरी है अगर आप Facebook चलाते हो तो तो इस वीडियो को लाइक करोई and continue guys इस वीडियो को देखते रहो So guys आये मैं आपको Facebook के 5 secret features के बारे में बता देता हूँ जो कि बहुत important है सभी Facebook users के लिए तो सबसे पहले मैं Facebook on कर लेता हूँ अब दोस्तों जो हमारा first feature है उससे दोस्तों हम ये पता कर सकते हैं कि हमारे आसपास के area में कहां पे free का wifi है, free का internet है ताकि मुहाँ पे जा सके and free में internet चला सके, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा तो attention मतलो Facebook बताएगा कि आपको कहां पे वो location है तो उसके लिए बस आपको यहाँ पे आना है Facebook on करकि ये जो 3 line है इसके उपर click करना है और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे setting and privacy दिखेगी बस इसके उपर click कर दो, इसके उपर click करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखेगा find wifi आप देख सकते हो, यह feature सभी में है, अगर नहीं दिखता है तो आप अपना Facebook update कर लेना है उसके बाद आपको इससे open करना है, open करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे बहुत सारे shop दिखाई देंगे जहाँ दोस्तों आपको location की permission मांगेगा, location का permission जैसे on कर दोगे आपको यहाँ पे कई सारे shop दिखाई देंगे, आप देख सकते हो, अभी इन shop पे जब जाओगे आप तो यहाँ पे दोस्तों आपको free में wifi मिलेगा, मैं यहाँ पे open करके भी दिखा देता, लेकिन उनका जो private detail है, वो दिख जाएगा तो इस वज़े से मैं इसे open नहीं करूँगा, और आपको google map का भी option मिलेगा, आप google map से बड़े आसानी से उन shop पे जा सकते हो, और free में internet चला सकते हो, यहाँ पे आप पूरा map में भी देख सकते हो, जहाँ जहाँ पे आपको दिखा रहा है, यहाँ यहाँ पे आप जाओगे करोगे, आपके profile के पास green green color का ऐसा symbol आ जाता है, जिससे लोगों को पता चल जाता है, कि आप इस समय Facebook पर on हो, फिर आपको call message करना शुरू कर देते हैं, लेकिन guys, आपको पता है Facebook में एक setting है, जिसको अगर आप बंद कर दोगे न guys, तो यह जो green signal है, यह बंद हो जाएगा, क आनेक बाद दोस्तों आपको नीचे आ रहे, यहाँ पर मैं आपको दिखा जिदा हूँ, सो यहाँ पर आप दिख लीजी, यह जो active status है, बस आप इसके उपर click करो, यह जो symbol है, यानि कि बंद करने का option है, इसे बस आपको बंद कर देना यहाँ से, turn off कर दो, उसके बाद दोस Facebook चलाओ, कभी भी Messenger चलाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी को पता नहीं चलेगा, अगर दोस्तों मैं आपको Facebook का थर्ड फीचर बता देता हूँ, जिससे दोस्तों आप अपने mobile phone का जो internet है, जो data है, उसे 40% तक बचा सकते हो, यानि कि अगर आपको 1GB मिलता है, तो उसका 400 MB आप बचा सकते हो, कैसे बचा होगे, उसके लिए guys आपको यह जो तीन profile दिखरे है, इसके उपर आ जाना है, और उसके बाद नीचे आओगे, तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा, mobile data uses का, आप देख सकते हो, तो simply इसके उपर आपको क्लिक करना है, इसके MB यूज होगा, मतलब कि आपका 400 MB बचेगा, तो बस आपको इसे on कर देना है, इसे on करने के बाद, आपका जो data है guys, तो 40% तक save होगा, तो यह बहुत important feature है, जिसका आप यूज कर सकते हो, Facebook को यूज करते हैं, अब दोस्तों मैं आपको आज का fourth setting बता देता हूँ, जिससे द दिखता है, तो इन सब में दोस्तों आपका battery ना बहुत जल्दी drain होती है, बहुत जल्दी खतम होती है, तो ऐसे में कौन सा setting करें, ताकि हमारी phone की जो battery हो, बहुत कम खर्चों, तो इसके लिए दोस्तों एक feature दिया होगा होता है, dark mode का, आप यहाँ पर देख सकते हो, कई ल Facebook चलाओगे, तो इसे हमेशा दोस्तों on करके रखो, जब आप Facebook यूज़ करते हो तो, अब दोस्तों में आपको Facebook का 5th and important feature बता देता हूँ, जैसा कि काफी लोकों को दिखाओगा guys, जो पूरा दिन Facebook पे लगे रखती है, मतलब कि उनका एक बोलते हैं एडिक्ट हो जाते है, Facebook एडिक्ट, तो ऐसे में कैसे हम Facebook चलाने से बचे, एक कमाल की Facebook में सेटिंग आ गई है, जिसे दोस्तों आप अपना time set कर सकते हो, कि आप दिन में एक गंटे ही सी Facebook को चलाना चाते हो, उसके बाद नहीं चलाना चाते, तो ये setting आप कर सकते हो Facebook में, उसके लिए बस आपको profile time पर आना है, नीचे आना है, यहाँ पर दोस्तों आपको मिल जाएगा your time on Facebook, बस आप इसके उपर click करो, and यहाँ पर दोस्तों आप अपना जो time होता है, उससे set कर सकते हो, and उसके बाद दोस्तों जो आपका Facebook रहेगा न, वो जितना time तक आप set करोगे, उतना time तक ही चलने व Facebook बस apply कर देते हैं, and उसके बाद दोस्तों यह on हो जाएगा, आप देख सकते हो, and उसके बाद जैसे ही दोस्तों आपका एक घंटा पूरा हो जाएगा, यानि कि 5 बचके 9 मिनट जैसे हो जाएगे, हमारा जो Facebook है न गाइस, बंद हो जाएगा, automatic close हो जाएगा, तो यह दोस्त पाच कमाल के Facebook के features, I hope guys आपके यह वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपके यह वीडियो पसंद आई, तो वीडियो को like ओ, share करना, and हमाई चेल को subscribe कर दिना, thank you guys, bye and take care, झाल